हाई विनर्स आई होप यूल आर विल दिस साइड राजी वानन्द वल्कम तो क्रिप्टो मार्ग यूट्यूब चानल क्रिप्टो का रास्ता विनर्स आज की वीडियो में बात करने आया हूं आप लोगों से टेरा लूना और टेरा क्लासिक के बारे में आप लोग बहुत के अंदर ये टोकन इस टाइम पर अविलेबल है और लुक अट ट्रेडिंग वॉल्यूम जो लास्ट 24 आर के अंदर सबसे ज़्यादा इंक्रीज एक बार दुबारा से दिख रही है लगबक 27% ट्रेडिंग वॉल्यूम इंक्रीज हो चुकी है और इस इंक्रीजिंग में सब लोग जानते हैं और टेक्स की चोरी का जो ब्लेम लगा उसने कही न कहीं पर बहुत हद तक ये भी साबित कर दिया कि टेरा लूना टू पॉइंटों में ठीक है कि ब्लॉक्चेन होल्ट हुई थी ब्लॉक्चेन में प्रॉबलम आई थी लेकिन कहीं न कहीं पर टेक्स की चोरी जो थी वो स्कैम को दर्शाना शुरू हो चुकी थी अगर आज आप इसका प्राइस देखें तो 373 रुपे पहुंच चुका है जिसमें लोएस जो है वो 372 यानि कि आज 24 आर में बिल्कुल अपलें लोएस्ट एमाउंट तक एक बार फिर से टेरा लूना 2.0 पहुंच चुका है अगर आप मार्किट ऑप्सिन चेक करते हैं तो लगातार लिस्टिंग बढ़ती जा रही है जो आज की डेट में 43 तक पहुंच चुकी हैं और मोस्ली एक्सचेंज पर टेरा लूना 2.0 का जो कॉन्फिदेंस है इसके इलावा जो हुआ ही ग्लोबल के उपर टोटल मेरा फोकस है 2% ट्रेडिंग वॉल्यूम से बढ़कर अब ट्रेडिंग वॉल्यूम 9.15% पहुंच चुकी है लेकिन फिर भी कॉन्फिदेंस मॉडरेट है हाला कि लीक्विडिटी 450 से उपर हो चुकी थी सीधा इंपेक्ट पड़ रहा है टेरा क्लासिक के प्राइज पर जिसको आप लोग LUNC बोलते है लास्ट 24 आर के अंदर लगबग 12% LUNC या आप बोले टेरा क्लासिक डाउन है आज की डेट में INR में डॉट के बाद 00 के साथ 64 की सीरीज में है या पर सेलिंग का रीजन इसलिए नहीं बन रहा क्योंकि कहीं न कहीं पर टेरा लूना 2.0 आने के बाद टेरा क्लासिक एक मोस्ट डिमांडेबल प्रोजेक्ट बन चुका है मोस्टली लोगों को ये सच में फील हो रहा है कि टेरा क्लासिक बाई करने का आज बहुत बड़ा मोका है और जितना ज़्यादा ये अब डिप में जाता जा रहा है वो मोका और ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ता जा रहा है अब यहाँ पर अगर आप Terra Classic के rate को बढ़ता हुआ देखना चाहते हो तो दो reason सबसे बड़े हैं The first one is burning जिसको Terra Luna के founder Do Noon ने बोला था कि burning is not an alternate for Terra Classic So alternate उन्हें लगा कि Terra Luna 2.0 launch करना चाहिए लेकिन फिर भी अगर आपको Terra Classic का price बढ़ता हुआ देखना है तो Terra Foundation के लिए burning बहुत बड़ा important factor बन जाता है और दूसरा सबसे बड़ा important factor है Terra Luna 2.0 का price बढ़ना अगर ये down आ रहा है तो साथ साथ आपको Terra Classic भी down दिखेगा Burning अपना role perform जरूर करेगी लेकिन burning से वो level of amount आप नहीं देख पाएंगे जो शायद आप लोग Terra Luna 2.0 के बढ़ने से देख पाएंगे Terra Luna 2.0 का ecosystem तो day by day strong होता जा रहा है लेकिन price में dump कई न कई पर एक बार फिर से लोगों को scam की तरफ लेकर जा रहा है बहुत सारे crypto investors कई न कई पर ये भी मान रहे है कि दुबारा से Terra Luna में scam ना हो जाएं किसी भी problem को सामने लाकर के blockchain में problem आ गई beta version में problem आ गई, alpha net में problem आ गई, main net में problem आ गई, कोई भी problem सामने लाकर एक बार फिर से scam ना कर दिया जाए क्योंकि Terra Luna 2.0 के अब holders भी बढ़ चुके हैं because of airdrop airdrop से जो expectation की जा रही थी, उस expectation के according तो Terra Luna 2.0 नहीं divide किया गया, लेकिन कई ना की पर एक ऐसी condition लगा दी गई, कि 30% तो अभी ले लो और 70% जो है, वो December 2022 के बाद अगले 24 महीने तक distribute करेंगी, तो इस news को लोगों के दिमाग में इस तरीके से positive बनाया गया कि अगर December 2022 के बाद अगले 24 महीने की बात की जा रही है, इट मेंज के कम से कम आने वाले अभी धाई साल Terra Luna 2.0 कहीं भी नहीं जाएगा, लेकिन इसके बवजूद भी आप लोगों को Terra Luna कहीं न कहीं पर down देख रहा है, अब आप खुद समझिए क्या हो रहा है Terra Luna 2.0 के साथ, बट एक strong reason है, जब तक Terra Luna 2.0 नहीं बढ़ेगा, Terra Classic बिलकुल भी नहीं बढ़ेगा, तो Terra Classic के investors को कम से कम इस बात को तो जुरूर ध्यान में रखना चाहिए, दूसरा अगर मैं बात करूँ, तो Terra के जो official profile है, जहां पर आज की डेटमेंट लगबग 11 लाक followers हो चुके हैं, वहां पर लगातार इसके अंदर आपको latest update देखने को मिल रहे हैं इवन आज अगर मैं बात करूँ, तो Galaxy's most powerful DEX on Terra 2.0, मतलब Terra 2.0 का ecosystem एक बार फिर से strong बनने की तयारी कर चुका है, बहुत बड़े project, चाहे आप NFTs की बात करो, DEFI projects की बात करो, बहुत बड़े projects जो है, इवन DEX is also available, वो Terra 2.0 पर अपने projects को submit कर रहे हैं, smart contracts को develop कर रहे हैं, Terra Luna की इसी official profile पर अभी दो दिन पहले, एक पूरी list जो है, वो भी दिखाई गई दोस्तों, ये है वो list, जब आप इस list को पढ़ेंगे, तो आपको देख कर हरानी होगी, कि 2 जून को, इस list को कही न कहीं पर broadcast किया गया, क्योंकि ये list है, उन projects की, जो express कर रहे हैं, उनका interest in building on Terra 2.0, और इस list में 36 projects हैं, मतलब आप देखिए, अगर हम लोग ये माने के Terra Luna ने इतना बड़ा scam किया, tax की चोरी भी की, और 15 ही दिन के अंदर पूरा का पूरा Terra Luna ही बदल गया, अब आप देखिए, ये 36 वो project हैं, जिसमें Edge, Pylon, Hems, Angel, Terra Bridge, Hex Trust, Nubila, TNS, Terra Station, Leap, Falcon, X-Defi, मतलब कितने projects हैं, जो Terra 2.0 की help से develop होना चाते हैं, अपने पूरे के पूरे system को Terra 2.0 में develop करना चाते हैं, और इसी से आप लोगों को Terra Luna 2.0 का ecosystem strong दिख रहा है, time to time, अब यहां पर एक उमीद तो बन रही है कि Terra Luna 2 का ecosystem जितना जल्दी strong होता जाएगा, price बढ़ेगा, लेकिन हो उल्टा रहा है, ecosystem strong होता जा रहा है, और price down आता रहा है, अब हमें finally यह देखना है कि Terra Luna इस जून और जुलाई के महीने, यानि कि ए महीना और इस से अगला, इस दो महीने में अपने ecosystem को strong बनाने के बवजूद, अपने price में कितना pump लेकर आता है, या price इसका बिलकुल down जाएगा, लेकिन दोस्तों यह चीज़ की surety आपको भी हो चुकी है कि Terra classic के जो rates है, वो कई न कई पर Terra Luna 2.0 पे बहुत हद तक depend है, Terra Luna 2.0 अपने system को तो बढ़ा रहा है, price बढ़े, तो users को, holders को, investors को, traders को भी cryptocurrency market से, especially Terra Luna से कुछ कमाने का मोका मिले, और जिस crash की वज़े से लोगों का इतना नुकसान हुआ है, उस नुकसान की भी भरपाई की जा सके, thank you so much for watching this video and please do subscribe crypto mark youtube channel for more updates, thank you so much